इसके पिछले वीडियो में प्रोडक्ट को ऐड किए थे, इस वीडियो में प्रोडक्ट को गेट करेंगे Admin Dashboard पे। तो ये प्रोडक्ट को गेट करने के लिए डॉक्स है, तो इसका हेल्प से गेट करेंगे और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो ये आपका Admin Dashboard है और ये आपका ऑल प्रोडक्ट का टेबल है। तो सबसे पहले आपको प्रोडक्ट डिटेल कंपोनेंट पे जाना है और ये इसका कोड है, तो इसको कॉपी करते हैं, जो कि कुछ इस तरीके से दिख रहा है। Product image, product title, product price, category, product date, action जिसमें एडिट और डिलीट है। तो इस तरीके का टेबल का यूज़ करना है। जो आपने पिछला ये क्रिएट किया है तो इसका कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसे रिमूव करेंगे। तो अपने प्रोजेक्ट को वी एस कोड में ओपन करना है। तो ये कंपोनेंट फोल्डर है और इसमें एडमिन फोल्डर है और ये आपका प्रोडक्ट डिटेल डॉट जे एस एक्स है। तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ये देखिए अब कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब अपने प्रोडक्ट को गेट करना है तो माई स्टेट डॉट जे एस एक्स में जाना है और यहाँ पे गेट करेंगे। तो सबसे पहले आपको गेट ऑल प्रोडक्ट का एक स्टेट क्रिएट करना होगा। तो माई स्टेट में जाना है, तो ये आपका कॉन्टेक्स्ट है और ये आपका माई स्टेट डॉट जे एस एक्स है। तो यहाँ पे आपका गेट ऑल प्रोडक्ट का स्टेट क्रिएट हो गया और इसका इनिशियल स्टेट एक एम्प्टी एरे है। देन यहाँ पे एक function क्रिएट करेंगे, गेट ऑल प्रोडक्ट function. तो इसे क्रिएट करते हैं, const get all product function. तो ये function क्रिएट हो गया और इस function को एसिंक करेंगे और यहाँ पे सेट लोडिंग ट्रू करेंगे, सेट लोडिंग ट्रू, और ट्राई कैच लेंगे और ट्राई कैच में डेटा को गेट करेंगे और यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग एरर करेंगे तो यहाँ पे एरर दिखेगा। तो ट्राई में एक क्यूरी क्रिएट करेंगे जिसमें आपका कलेक्शन रहेगा और कलेक्शन में दो डेटा रहता है, फायर डीबी और कलेक्शन नेम। तो आपका ये प्रोडक्ट रहेगा जो आप कलेक्शन नेम दिए होंगे। तो हमारा कलेक्शन नेम प्रोडक्ट है तो हम प्रोडक्ट देंगे और ऑर्डर बाय टाइम देंगे। तो ऑर्डर बाय एक मेथड है जो आपका प्रोडक्ट टाइम के हिसाब से दिखेगा। और यहाँ पे एक वेरिएबल लेंगे डेटा और डेटा में ऑन स्नैपशॉट मेथड को कॉल करेंगे और इसके अंदर एक क्यूरी देंगे और एक पैरामीटर्स पास कर रहे हैं क्यूरी स्नैपशॉट। और यहाँ पे एक एम्प्टी एरे लेंगे प्रोडक्ट एरे और यहाँ पे क्यूरी स्नैपशॉट को फॉर ईच मेथड से अपने प्रोडक्ट के डेटा को पुश करेंगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट एरे लेंगे डॉट पुश। तो यहाँ पे डॉक्स को ले रहे हैं और डॉक्स के डेटा को पुश करेंगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट का डेटा और आईडी इस प्रोडक्ट एरे में स्टोर होगा। और यहाँ पे set get all product function को कॉल करेंगे और इसके अंदर प्रोडक्ट एरे को देंगे। तो जो भी आपके इस प्रोडक्ट एरे में रहेगा वो स्टोर हो जाएगा गेट ऑल प्रोडक्ट में। अब आप इसे मैप कर सकते हैं, तो इसको क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे क्यूरी क्रिएट करेंगे, ये तो ये क्यूरी आपके Firebase से आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये क्यूरी Firebase से आ रहा है और कलेक्शन भी आपका Firebase से आएगा। और यहाँ पे कलेक्शन में डीबी नेम है फायर डीबी जो आपके फायर कॉन्फ़िग से आएगा। और यहाँ पे कलेक्शन नेम दे रहे हैं प्रोडक्ट और ऑर्डर बाय ये भी आपके Firebase से आएगा और इसमें टाइम दे रहे हैं।
ठीक है, एक डेटा क्रिएट करेंगे और ऑन स्नैपशॉट मेथड को कॉल करेंगे जो आपके Firebase से आएगा। ठीक है, और इसमें एक क्वेरी देंगे और एक पैरामीटर्स पास करेंगे क्वेरी स्नैपशॉट, और यहाँ पे एक एम्प्टी एरे लेंगे। ये आपका एम्प्टी एरे जिसमें अपने प्रोडक्ट का डिटेल स्टोर करेंगे और यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को गेट कर रहे हैं और प्रोडक्ट एरे में पुश कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट का डेटा विथ आईडी। तो यहाँ पे प्रोडक्ट का डेटा स्टोर हो गया। और यहाँ पे set get all product function को लेंगे और यहाँ पे प्रोडक्ट एरे को देंगे, तो जो भी इस प्रोडक्ट एरे में होगा वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा और इसको आप इजीली मैप कर सकते हैं। और सेट लोडिंग फॉल्स करेंगे और अपने डेटा को रिटर्न करेंगे और कंसोल डॉट लॉग एरर में भी सेट लोडिंग फॉल्स करेंगे और कंसोल डॉट लॉग एरर करेंगे। ठीक है, और एक यूज इफेक्ट लेंगे, यूज इफेक्ट, और यूज इफेक्ट को इंपोर्ट करेंगे, टॉप पे इंपोर्ट हो गया, और इस function को कॉल करेंगे यूज इफेक्ट में ताकि आपका ऑटोमेटिकली डेटा गेट हो सके। और इस गेट ऑल प्रोडक्ट को पास करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू में देंगे गेट ऑल प्रोडक्ट। अब इसे आप दूसरे कंपोनेंट में यूज़ कर सकते हैं, तो इसे यूज़ करते हैं। तो प्रोडक्ट डिटेल कंपोनेंट में जाएंगे और यहाँ पे कॉन्टेक्ट से गेट ऑल प्रोडक्ट को गेट करेंगे। तो ये कंपोनेंट्स है और ये एडमिन फोल्डर है और यहाँ पे प्रोडक्ट डिटेल डॉट जेएसएक्स है। तो यहाँ पे गेट करते हैं, तो यहाँ पे कॉन्टेक्ट से लोडिंग और गेट ऑल प्रोडक्ट आ गया। यहाँ पे कंसोल करेंगे, console get get all product, तो यहाँ पे प्रोडक्ट आपका दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट दिख रहा है, price, product image URL, description, category, time, date, title, quantity. अब इसे आप इजीली मैप कर सकते हैं। तो मैप करते हैं, तो ये आपका टॉप का है और ये बॉटम का है। तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे देंगे get all product dot map और यहाँ पे देंगे आइटम और इंडेक्स, फैट एरो, रिटर्न करेंगे और रिटर्न में इसे रिटर्न करेंगे। यहाँ पे एरर आ गया। एरर क्या है, तो यहाँ पे की देना होगा, की इंडेक्स, ये एरर चला जाएगा। और यहाँ पे आइटम को गेट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आइटम को गेट कर रहे हैं, ID, title, price, category, date और प्रोडक्ट इमेज यूआरएल। तो यहाँ पे आइटम से इसे गेट कर रहे हैं। अब इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे सीरियल नंबर देंगे इंडेक्स, इंडेक्स और प्लस वन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर वन आ गया और ये टू आ गया। यहाँ पे प्लस वन नहीं करेंगे तो ये जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो और वन, ठीक है। और यहाँ पे पॉइंट देते हैं और यहाँ पे इमेज यूआरएल देंगे तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे देंगे image URL, product image URL. तो यहाँ पे देखिए ये इमेज यूआरएल दिख रहा है और इसका विड्थ छोटा करते हैं तो यहाँ पे विड्थ देंगे सी एल एस विड्थ टेन।
ट्वेंटी देते हैं और इसे सेंटर करेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक डिव लेंगे और यहाँ पे देंगे फ्लेक्स जस्टिफाई सेंटर, तो ये सेंटर में आ गया। और यहाँ पे प्रोडक्ट का टाइटल देंगे तो टाइटल, तो यहाँ पे टाइटल आ गया। प्राइस देंगे तो इसे रिमूव करते हैं और यहाँ पे प्राइस देंगे तो ये प्राइस आ गया। कैटेगरी देते हैं तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे कैटेगरी का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे कैटेगरी आ गया। और डेट, तो यहाँ पे डेट देंगे तो यहाँ पे आपका डेट दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से अपने प्रोडक्ट को गेट कर सकते हैं। और यहाँ पे लोडिंग का यूज़ करेंगे तो ये टेबल है और यहाँ पे लोडिंग यूज़ करेंगे, लोडिंग एंड ऑपरेटर और लोडर कंपोनेंट, ये हो गया। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आप रिफ्रेश करेंगे तो ये लोडर कंपोनेंट दिख रहा है। इसे यहाँ पे सेंटर करना है तो सेंटर करेंगे तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे एक डिव लेंगे और इसके अंदर देंगे और यहाँ पे फ्लेक्स जस्टिफाई सेंटर, तो इसे देख सकते हैं यहाँ पे दिख रहा है, बट इसको यहाँ पे करना है तो यहाँ पे पोजीशन रिलेटिव करेंगे, रिलेटिव और टॉप ट्वेंटी। अब ये वर्क करेगा, देखिए तो यहाँ पे प्रोडक्ट गेट हो गया। तो इस तरीके से आप प्रोडक्ट को गेट कर सकते हैं और गेट करना है तो इस डॉक्स के हेल्प से आप गेट कर सकते हैं। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इसके हेल्प से आप गेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।